जय हिंद दोस्तों, ट्रिपल टेन के इस तीसरे एपिसोड में आपका स्वागत है, जिसमें हम रोजाना रात को 10 बजे 10 मिनट में 10 प्रश्न आपको मानसिक अभिरुचि या फिर पुलिस कार्रवाई से संबंधित कराते हैं। तो आइए इस तीसरे वीडियो को अपना पहला प्रश्न शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है यहाँ पर, जिले में आपराधिक प्रशासन का प्रमुख कौन होता है? तो जिले में आपराधिक प्रशासन का प्रमुख जिला मजिस्ट्रेट यहाँ पर होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है यहाँ पर, घुड़सवार पुलिस के कर्तव्य है, यानी घुड़सवार पुलिस होती है आपकी, उसके क्या क्या कर्तव्य है? ऑप्शन नंबर ए सड़क पर गश्त लगाना, ऑप्शन नंबर बी अपराधियों का पीछा करना एवं गिरफ्तारी करना, ऑप्शन नंबर सी उत्सवों पर मार्ग रक्षा करना, या फिर ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। तो ये सभी कार्य घुड़सवार पुलिस करती है, सड़कों पर गश्त भी लगाती है, अपराधियों का पीछा भी करती है और उनकी गिरफ्तारी भी करती है और उत्सवों पर मार्ग की रक्षा भी करती है। तो सभी कथन यहाँ पर सही हो जाएंगे। तो ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, पुलिस अधिनियम 1861 की धारा 17 के अंतर्गत विशेष पुलिस अधिकारी की नियुक्ति की जा सकती है। तो विशेष पुलिस अधिकारी की नियुक्ति किसके तहत, किसके द्वारा की जा सकती है? ऑप्शन नंबर ए पुलिस महानिरीक्षक के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी किसी मजिस्ट्रेट द्वारा स्वयं प्रेरणा से, ऑप्शन नंबर सी पुलिस निरीक्षक के आवेदन पर मजिस्ट्रेट द्वारा। तो ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, क्योंकि पुलिस निरीक्षक जो होते हैं आपके, उनके आवेदन पर मजिस्ट्रेट द्वारा किसी विशेष पुलिस अधिकारी की नियुक्ति की जा सकती है। और ये कहाँ लिखा गया है? पुलिस अधिनियम 1861 जो है उसकी धारा 17 के अंतर्गत ये बात लिखी गई है। तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, पुलिस डायरी होती है, यानी पुलिस की डायरी होती है वो क्या होती है? क्या वो केस डायरी होती है, या फिर सामान्य रजिस्टर होता है, या फिर सामान्य डायरी होती है, या फिर उपर्युक्त सभी होती है? तो पुलिस की जो डायरी होती है वो सामान्य डायरी के अंतर्गत आती है, ठीक है, ये आपको सीधे सीधे ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है यहाँ पर, सड़कों पर गश्त लगाने के लिए साधारणतया option number A civil police नियुक्त होती है, ऑप्शन नंबर बी सशस्त्र पुलिस नियुक्त होती है, ऑप्शन नंबर सी अश्वारोही पुलिस नियुक्त होगी, या फिर ऑप्शन नंबर डी ग्राम चौकीदार की नियुक्ति होगी। तो जो सड़कों पर गश्त लगाती है वो जो पुलिस, वो इनमें से कौन सी पुलिस होती है? तो वो आपकी होती है सिविल पुलिस। यानी सड़कों पर जो पुलिस नियुक्त की जाती है गश्त लगाने के लिए वो सिविल पुलिस होती है। और सिविल पुलिस कौन सी होती है? जो आपकी थानों में होती है, ठीक है, जिनके अंडर में थाना आता है ना, वही आपकी सिविल पुलिस होती है। जैसे कि यूपी पुलिस के जो ये पद निकले हैं साठ हज़ार के आसपास, ये सभी सिविल पुलिस के अंतर्गत ही निकले हैं। अगर आप इस भर्ती में सेलेक्ट हो जाते हैं तो आपका सिलेक्शन सीधा वहाँ पर होगा, थानों में आपकी ड्यूटी लगेगी। ऐसा नहीं है कि इसमें पीएसी के पद है, जो आर्म कांस्टेबलरी होती है ना, पीएसी के वे पद इसमें नहीं है, वे सिविल के अंतर्गत नहीं आते। तो सिविल के अंतर्गत यही आते हैं जो आपके थानों में ड्यूटी लगती है, ठीक है। तो आपकी सीधी ज्वाइनिंग थानों में ही होगी, ठीक है। तो इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा option number A, civil police नियुक्त होगी। अगला प्रश्न है यहाँ पर, उत्तर प्रदेश पुलिस रेगुलेशन के अंतर्गत रिजर्व पुलिस लाइन का भारसाधक अधिकारी कौन होता है? तो रिजर्व पुलिस भार लाइन का भारसाधक अधिकारी जो होता है रिजर्व निरीक्षक होता है, ठीक है, या फिर इसको ही रिजर्व इंस्पेक्टर भी बोलते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न यहाँ पर देखते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पर, पुलिस अधिनियम 1861 के अधीन लावारिस संपत्ति को भारसाधक में लिया जा सकता है। ऑप्शन नंबर ए उप पुलिस अधीक्षक द्वारा, ऑप्शन नंबर बी पुलिस अधीक्षक द्वारा, ऑप्शन नंबर सी जिला मजिस्ट्रेट द्वारा, या फिर ऑप्शन नंबर डी प्रत्येक पुलिस अधिकारी द्वारा। तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी प्रत्येक पुलिस अधिकारी के द्वारा लावारिस संपत्ति को भारसाधक में लिया जा सकता है, ठीक है। अगला प्रश्न है यहाँ पर, पुलिस अधिनियम के अंतर्गत विक्षुब्ध या फिर संकटपूर्ण जिलों में अतिरिक्त पुलिस बल की तैनाती करने की शक्ति किसको प्राप्त है? यानी पुलिस अधिनियम जो है 1861, उसमें एक बात लिखी गई है कि कोई भी संकटपूर्ण जिला है, यानी कहीं पर आपातकालीन स्थिति आ जाती है और वहाँ पर अतिरिक्त पुलिस बल की ज़रूरत पड़ती है, तो वहाँ पर अतिरिक्त पुलिस बल को कौन भेज सकता है या फिर कौन तैनात कर सकता है? क्या केंद्र सरकार करेगी, क्या राज्य सरकार करेगी, या फिर दोनों सरकारें करेगी, केंद्र और राज्य? तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, राज्य सरकार को ये अधिकार है कि वो किसी संकटपूर्ण जिले में अतिरिक्त पुलिस बल की तैनाती कर सकती है। अगला प्रश्न है यहाँ पर, पुलिस द्वारा एक असंज्ञेय अपराध में गिरफ्तारी का वारंट किसी भी कारण में नहीं रखा जा सकता। यानी किसी व्यक्ति के खिलाफ असंज्ञेय अपराध के अंतर्गत कोई वारंट जारी हुआ है और पुलिस उसको अपने पास ही रखी हुई है, किसी उक्त व्यक्ति के पास नहीं पहुंचा रही है, तो कितने दिन तक पुलिस उसको अपने पास रख सकती है? तो उसको पुलिस छः सप्ताह से अधिक नहीं रख सकती, ठीक है। अगर किसी असंज्ञेय अपराध के लिए कोर्ट ने कोई वारंट जारी किया है तो पुलिस को छः हफ्तों से ज़्यादा अपने पास नहीं रखना है। वो जिस व्यक्ति के नाम का वारंट निकला है उसको छः हफ्तों के अंदर अंदर उसको पहुंचा देना जरूर चाहिए, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, छः सप्ताह से अधिक, इससे अधिक नहीं रख सकती।
अगला प्रश्न है यहाँ पर, पुलिस बल की संख्या को कम करने या फिर अधिक करने का अधिकार किसका है? यानी जो पुलिस बल होता है उसमें पुलिस की संख्या को कम करना या फिर उसको अधिक करने का अधिकार किसका है? क्या पुलिस महानिदेशक का है, क्या राज्यपाल का है, क्या फिर राज्य सरकार का है या फिर राष्ट्रपति का है? तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, राज्य सरकार। राज्य सरकार ही पुलिस बल की संख्या को बढ़ा भी सकती है और घटा भी सकती है। अगला प्रश्न है यहाँ पर, भारत के प्रत्येक राज्य में कानून एवं व्यवस्था को बनाए रखने की जिम्मेदारी किसकी है? तो इस प्रश्न का सही जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। ये आपका होमवर्क है, यहाँ पर लिखा भी गया है होमवर्क। तो रोजाना के वीडियो में मैं आपको एक लास्ट का क्वेश्चन होमवर्क के रूप में दूंगा, जिसका आपको जवाब नीचे कमेंट बॉक्स में देना है। तो इस प्रश्न का जवाब आपको नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना है और कैसी लगी ये वीडियो आपको ये भी कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक कीजिएगा और वीडियो को शेयर भी कीजिएगा और आने वाले हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब करना होगा, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।